अच्छा ये अब सवालात क्या थे मेरे? अरब आपने बोला कि Islam जहाँ होगा वहाँ पे लड़कियों को इंसानों का इल्म से दूर रखा जाएगा, तालीम से दूर रखा जाएगा। इसका मैं जवाब दूँगा आपको।
औरतों को सप्रेस किया जाएगा, औरतों को सप्रेस किया जाएगा।
सब ठीक है, मैं हाँ, समझ गया मतलब और औरतों को बाहर निकलने की इजाज़त हो, सब जो भी चीज़ें हैं। अब आपको मैं जवाब दूँगा इसका।
हुँ।
ये एक आप hadith सुने होंगे मैं- क्योंकि अभी आपने जस्ट दिखाया तो मैं भी बता देता हूँ, दलील मैं बुला के दे दूँगा कभी और, क्योंकि बहुत मशहूर hadith है, दलील की ज़रूरत नहीं। क्या कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया था कि जो आदमी अपनी 2 या 3 बेटियों को प- पालेगा, उनको बड़ा करेगा, पढ़ाई लिखाएगा, तो हमेशा जन्नत में से जिसमें 2 उंगलियां हैं।
औरतों के साथ अच्छा हाँ, अच्छा, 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 अच्छा।
ये hadith है ना, वो जानते होंगे।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो भाई ये तो Islam है, तो इसका अब जहाँ तक मसला है कि भाई फलाना जगह जो हो रहा है तो भाई उसका जिम्मेदार Islam नहीं। अब जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया की मैं बात बात बताता हूँ, इंडियन हूँ या पाकिस्तानी हूँ,
नहीं, वो अच्छा आपने बताया वो फ्रेमवर्क क्या है? वो पढ़ाने का फ्रेमवर्क क्या है?
क्या मतलब फॉर एग्जांपल Islam, अच्छा लड़कियों को पढ़ाने का फ्रेमवर्क क्या है?
स्कूल खोल
हाँ समझ गया, समझ गया।
हाँ, क्या कहाँ पे पढ़ाएँगे?
जैसे कि
क्या उनको स्कूल बना के उनको पढ़ाया जा सकता है?
जी स्कूल बना के, लेकिन को एजुकेशन नहीं, सेम स्कूल में नहीं होंगे, स्कूल अलग अलग होगा, गर्ल्स स्कूल अलग, बॉयज स्कूल।
अ, अच्छा अ, अच्छा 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 ग- अच्छा अलहदा स्कूल बना के, अच्छा वो कहाँ लिखा है? वो को- वो उनको प्राइवेट ट्यूटरिंग नहीं होती थी उनकी, जो पढ़ाया जाता था उनको प्राइवेट ट्यूटरिंग नहीं होती थी उनकी?
हमारे इंडिया में वो भी सही है, वो भी सही है, लेकिन आज के ज़माने में तो थोड़ा मतलब उसमें अब डिग्रीज चाहिए तो वो सब मुश्किल है ना, प्राइवेट अब नहीं चलेगा उसमें काम। तो जैसे मैं आपको अपने इंडिया की बात बताता हूँ, मेरे घर के पास दिल्ली में एक मुस्लिमों का स्कूल है, गर्ल्स स्कूल है, वहाँ पे सिर्फ लड़कियाँ आती हैं पढ़ने के लिए, सिर्फ बड़ा अच्छा स्कूल है काफी ज्यादा। इवन जामिया मिल्लिया इस्लामिया जो हमारे नहीं है दिल्ली में, आप नाम सुनिएगा जामिया,
अच्छा अच्छा मुझे अच्छा अच्छा मुझे कोई अच्छा मुझे फिर कोई वो उनकी बिजनेस अपॉर्चुनिटीज की भी औरतों की hadith बताएं फिर।
हजरत खदीजा खुद बिजनेस करती थी रज़ी अल्लाह अन्हा।
और वो पहले Islam से करती थी ना पहले।
अच्छा मतलब आपको चाहिए कि औरतें मतलब बिजनेस कर सकती हैं कि Islam में, आपको ये सवाल है असल में है।
मैं आपसे कह रहा हूँ मुझे कोई रवायत दें, मुझे किसी मौलवी की वो ना दे, ओपिनियन दे, मुझे बताएं कि कहाँ उनको इनकरेज किया गया कि हाँ पढ़ो लिखो काम करो जाके बाहर, आप मर्दों के साथ काम कर सकते।
हम्म। मैं आपको ए, मैं देखिए मैंने आपको एक बार मर्दों के साथ नहीं काम कर सकती ना, मैं बोला ना पर्दे में करेगी। हम मर्दों के साथ काम करें, लेकिन शर्त है कि कुछ जैसे कि वो उसके अवा- वो मतलब क्या बोलते हैं, ज्यादा उसमें वो ना हो, लचक ना हो।
अपनी अकल लड़ानी, अपनी अकल नहीं लड़ानी, जिस तरह भी hadith कोट की है ना, दो बच्चों को वो पढ़ाएगा उसको तो उसको जन्नत में मिलेगी, मुझे उस तरह की कोई hadith दो जहाँ पे औरतों को कहा गया कि हाँ काम करो, जाओ काम करो, इनकरेज करने जॉब्स को इनकरेज किया गया, बताओ।
तो वो hadith मैं आपको दिखाता नहीं। अच्छा मैं आपको ये hadith देता, एक सेकंड में देखूँ लैपटॉप में चार्ज है कि नहीं, दो सेकंड रुक जाइए जरा, एक सेकंड, एक सेकंड। भाई hadith में मौजूद तो नहीं है, लेकिन मैं अपनी hadith एक सेकंड में एक सवाल करूंगा। ये जो hadith है कि हजरत मोहम्मद ने बोला कि जो इंसान अपनी दो बेटियों को अच्छे से पालेगा पोसेगा, खाना खिलाएगा, उसकी अच्छी शादी करेगा, उसको उसका अच्छे से मतलब करेगा पढ़ाई, hadith तो मौजूद है ना, आप सुने होंगे कि नहीं hadith सुने?
मुझे पढ़ाई लिखाई वाली बात नहीं उसमें याद वैसे।
मुझे
क्या नंबर है उस हदीस का? अभी उसको भी उसको भी देख लेते हैं।
ये तो याद है, हदीस बहुत फेमस है। मैं मैं मुझे भी टॉपिक मेरा ये नहीं था असल में टॉपिक में कुछ और था लेकिन मैं बीच में सोचा इस पे मैं बात कर लूंगा आया हूँ तो सोचा मैं इस पे इस पे बात तो मैं आप
तो मेरा पढ़ाई उसमें पढ़ाई लिखाई का नहीं है।
अच्छा अच्छा चलिए मैं आपको एजुकेशन मेरा एक प्रॉमिस आपसे जैसे मैं हमेशा हदीस लाता हूँ मैं आपको एजुकेशन मैं आपको अगले स्ट्रीम में आपको एजुकेशन वाला दिखा दूंगा ठीक है ना? ठीक है harris भाई?
एजुकेशन मुझे एजुकेशन के साथ मुझे काम का भी लाके ढूंढ के ला के देना।
अच्छा ठीक है एजुकेशन में दिखाना आपको फीमेल जॉब कर सकती भी दिखाना है ठीक है ये ये दो आप हाँ, ठीक है समझ जॉब जॉब बिजनेस जो भी हो सब चीजें ये आपका दो आपका सवाल है मैं आपको दिखाऊंगा मेरे प्रॉमिस आपकी तरफ से।
काम हाँ।
अच्छा दूसरी चीज आपने बोला कि ये क्या बोलते हैं Islam इंसानों को क्या बोलते कहता है कि मतलब तरक्की ना करो तरक्की।
ये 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 वो हदीस, ये तिरमिज़ी की हदीस है, ये लो मिल गई मुझे वाली हदीस जो आप दिखा रहे थे।
हाँ तिरमिजी के वही मैं बोला तिरमिजी की हदीस में मिली नहीं रही थी और और भी बहुत सारी थी, थी।
और और ये हस एक अच्छा चुप चुप हसन हदीस है ये। अच्छा जी, मैसेंजर ऑफ अल्लाह सेड कि जिसकी भी 3 बेटियां हैं और 3 बहनें हैं, ती और 2 बे बेटियां हैं, 2 बहनें हैं और वो उनके साथ अच्छा सलूक करता और अल्लाह से डरता तो उसके लिए जन्नत है।
तो हसन का
इसमें तालीम का
जी यार ये ये आपने हदीस दिखाई तिरमिजी के एक और हदीस में आपको दिखाऊंगा वो इसमें सबसे एजुकेशन का वर्ड लिखा हुआ है मैं दिखाऊंगा हदीस अभी मैं नहीं हदीस मिल गई मेरे को तो मैं बोला
मैंने एजुकेशन वर्ड बोला ना, मैंने इसमें एजुकेशन मैंने लिखा है ना मुझे मुझे एजुकेशन नहीं मिल रहा।
तो तिरमिजी में सारी हदीस है जितनी भी डॉटर वाली हदीस है ना चलिए मैं आपको दिखाऊंगा चलिए मैं आपको दिखा
अच्छा ये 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 वाले बुखारी की होगी। अच्छा ये Allah Messenger said three persons will have a double reward.
Hmm.
A person from the people of the scriptures who believed in his prophet Jesus and believed in the prophet Muhammad. वो अच्छा जी, यानी कोई क्रिश्चियन ईसाई होगा जो हजरत मोहम्मद पे भी यकीन रखेगा।
अच्छा
Hazrat Muhammad a slave who discharges his duties to Allah and his master. हाँ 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 कितना अच्छा है उसको स्लेव को भी कह दिया कि अपना अच्छे तरीके से अपने मास्टर के you know सर्व करता। A master of a woman slave who teaches her good manners, a master of a woman slave who teaches her good manners and educates her in best possible way, the religion, and manumits her and then marries her. इसका भी उसे कोई ताल्लुक नहीं है, ये वो वाला नहीं है, ये ये लौंडी को
अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर हदीस आ गई अल्लाह हदीस आ गई।
क्या अल्लाह अकबर क्या अल्लाह अकबर क्या है इसमें? नहीं इसके अंदर क्या है?
एजुकेट एजुकेट लिखा है वर्ड education.
ओ भाई इन the religion है, ओ भाई मजहब में उसको तालीम देता है, ये कोई तालीम वो नहीं है, ये मजहबी तालीम की बात हो रही है, ये कोई रियाजी की रियाजी की बात नहीं हो रही।
अच्छी अच्छी मैं आपको दिखाऊंगा हदीस वाले।
अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, कुछ भी नहीं है यार आपके पास।
ये education her as well her well ये वाले हदीसें हैं।
ये अल्लाह जी वो लौंडी और है भी किसकी लौंडी को। <laughs> अच्छा चल छोड़ो, अगली दफा ढूंढ के लाना।
अगली पहले मैं उस पर डिस्कस करूंगा अभी छोड़िए अभी मुझे असल जो मैं टॉपिक था वो बात कर लीजिए। पहले मैं science and Arab philosophy philosophy दिखाऊंगा कि दुनिया के जो मजहबी मुसलमान जो बहुत ज़्यादा ऑर्थोडॉक्स थे उन्होंने साइंस के मामले में कलामात कमालात किए हैं जो भी कमालात होते हैं उर्दू में अच्छी चीज़ें आती हैं तो उसमें नाम पूछ देता हूँ मैं। एक थे अल राजी रहमतुल्लाह अलैह जो कि एक बहुत बड़े इमाम भी गुजरे हैं और इन्होंने दुनिया का पहला मेडिकल इंसाइक्लोपीडिया लिखा है इमाम अल राजी।
अच्छा पता मुझे मुझे पता है, हाँ, इब्न रुश्द अल राजी का पता मुझे सारा पता।
आप लिखिएगा सर। इब्ने रुश्द। हाँ, अच्छा
हाँ क्या क्या इसमें?
हाँ एक सेकंड और एक सेकंड और एक और गुजरे अल्लामा इब्ने हज़म ज़ाहिरी रहमतुल्लाह अलैह, ये जो बहुत बड़े ज़ाहिरों के इमाम ज़ाहिरी मतलब, तो ये पक्के मुसलमान थे, उन्होंने बहुत सारी इन Quran की सब लिखा है उन्होंने, अल्लाह के नबी सीरत की किताबें लिखी इब्ने हज़म ने।
ओके।
तो इब्ने हज़म मेडिसिन के मामले में बहुत ये वो थे, फंड फंटर कह सकते हैं आप। और इब्ने हैथम जो कि पिन होल कैमरा के इन्वेंटर थे, और इमाम बरूनी जिन्होंने ख्वारिज़्म जिन्होंने अलजेब्रा इन्वेंट किया, सारे मुसलमान ऑर्थोडॉक्स थे और Islam को मानते थे। इसके बावजूद इन्होंने दुनियावी मामलात में कमालात हासिल किया। तो गोया Islam आपको कामयाबी से नहीं रोकता, हमारा पूरा गोल्डन एज मौजूद है, इस्लामिक गोल्डन एज 600 साल का, पता ही होगा बात ये आपको। भाई इतने सारे प्रूफ सबसे मिलेंगे, मुसलमानों ने बहुत कमाल किए हैं साइंस के फील्ड में। जी बोले आप, मैं म्यूट हो जाता हूँ।
क्या इसमें क्या बोलूँगा?
इसमें यह मैं, मैं ये बोल रहा था, जो मुसलमान ऑर्थोडॉक्स, ऑर्थोडॉक्स समझ रहे हैं ना, पक्के मुसलमान हैं, उन्होंने साइंस तो गोया Islam नहीं हमें रोकता है तरक्की से। हम जो Islam को फॉलो करते हैं इंडिया, पाकिस्तान और बांग्ला, एक चीज, हम जो पाकिस्तान को फॉलो करें हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश में, ये वो Islam है जहाँ पे औरतों को मस्जिद में आने की इजाजत नहीं है, ये वो Islam है।
नहीं।
अब इसका जिम्मेदार Islam नहीं होगा, अल्लाह के रसूल के ज़माने में औरतें आती थी मस्जिद में, इवन हज़रत उमर ने भी नहीं रोका है, तो फालतू का कहानी में उमर ने रोक दिया था, कोई हज़रत उमर ने नहीं रोका। ये जो Islam फॉलो किया जा रहा है हिंदुस्तान पाकिस्तान, Islam वो है ही नहीं जो हमारे नबी करीम ने फरमाया।
तो अगर जो आपके ऑर्थोडॉक्स मुसलमान हैं, आप कैसे कह सकते हैं कि वो ऑर्थोडॉक्स मुसलमान जो थे वो बिल्कुल हज़रत मोहम्मद के Islam को टू the letter follow कर रहे थे?
अच्छा, आप तो नेट पे लिख सकते हैं was Khwarizmi an Muslim a Muslim, तो आपको आएगा Khwarizmi was an orthodox Muslim, Wikipedia सीधे ये वर्ड बोलेगा।
वो Orthodox तो वो ऑर्थोडॉक्स तो आजकल के दाढ़ी वाले टीवी के ऊपर बैठ के बड़ी बातें कर रहे होते हैं Islam की, वो भी ऑर्थोडॉक्स ही होते हैं और उनके पास गाड़ी भी होती है, मर्सिडीज भी होती है।
He was Hafiz Quran.
वो तो अगर किसी चीज का उससे कॉन्फ्लिक्ट नहीं है वो तो ठीक है ना, उससे इससे हम आप हमें आपके ये मुझे एग्जाम्पलें देखने की जरूरत नहीं कि अल हैतम क्या था, मैं उसकी देखूं कि उसने कभी ये किया है, वो ऑर्थोडॉक्स है या नहीं है। हमने आपके Islam को देखना, आपके Islam के अंदर क्या है, ओके। इससे कोई साबित नहीं होता कि अगर उन्होंने साइंस की डिस्कवरियां कर दी, इस तरह पूरी क्रिश्चियनिटी में भरे पड़े हैं उनके क्रिश्चियन साइंटिस्ट, इससे कुछ साबित नहीं होता। इससे ये नहीं साबित होता कि वो क्रिश्चियनिटी उसको अलाउ करती है या नहीं करती।
हाँ, हाँ,
पीपल फाइंड देयर वे।
अगर ये हाँ, अब एक आखिरी चीज बोलूंगा। अभी जैसे कि श्रद्धा केस हुआ, उसमें एक लड़की को जान से मारा एक मुसलमान ने, उस पर बोला गया कि Islam ये सिखाता है कि लड़की को जान से मार दिया जाए, अ, ये ऐसे फोर्स लव जिहाद जो भी है अलग, तो ये Islam सिखाता है। तो यहाँ पे Islam जिम्मेदार हो गया, आतंकवाद की बात तो Islam जिम्मेदार हो गया, अच्छी बात है।
किसने कहा? किसने कहा ये?
अ, आपकी जय देवी ने, जय देवी उज़मा खान, जय देवी जो इनके साथ वो इंटरव्यू मौजूद है, जय देवी ने कहा।
और मेरी कहां से आ गई वो? और मेरी कहां से आ गई? उससे जाके बात करो।
मैं, मैं बात कर रहा हूँ, ये बात तो सारे एक्स मुस्लिम, एक्स मुस्लिम।
जय देवी। ओए ओए उन ज, ओए नहीं सारे, ओए भाई एक सेकंड, मुझे उनकी सफ में ना खड़ा करो, ओके। वो टुन्नी लोग जो है ना उनके साथ जाके बात करो, उनकी बातें मेरे सामने क्यों कर रहे हो? मेरा क्या उनसे लेना देना? तुम्हें लगता है मैं उनके साथ बैठ के बातें करता हूँ? इसीलिए तो उनको टुन्नी कैटेगरी में डाला हुआ मैंने। क्या यार, क्या आदमी हो यार आप।
अच्छा अच्छा एक एक आखिरी चीज, आप मुझे किस अ, क्या बोलते हैं कैटेगरी के मुसलमानों में मानते हो कि मॉडर्न या मॉडरेट या बहुत एक्सट्रीमिस्ट या मतलब बहुत मॉडर्न?
और कोई बात? मुझे नहीं पता आपके मुझे आपके मुझे आपके मुझे आपके व्यूज़ का नहीं पता लेकिन मुझे आप कन्फ्यूज़ मुसलमान लगते हो।
जैसे आप मुझे समझ रहे होगे। कंफ्यूज मतलब जैसे कि?
कन्फ्यूज़ इस तरह के क्योंकि आपको आप आपको पूरे आर्गुमेंट्स की दुनिया के आर्गुमेंट्स का पता नहीं है, एथियस्टिक आर्गुमेंट्स का पता नहीं है, लेकिन आप तुले बैठे हो कि आपने अपने रिलिजन को सच्चा साबित करना। लेकिन जब आप इसको खुल के पढ़ेंगे जब आपने इसको खुल के पढ़ेंगे, ये सारी चीज़ें आप निकल जाएँगी।
कभी अच्छा। आप कभी एक बार डिबेट क्यों नहीं करते अबूज़र भाई से?
आज़ाद थोड़ा
अबूज़र भाई से डिबेट क्यों नहीं करते आप?
हाँ?
अबूज़र भाई से और आमिर हक भाई से।
क्या उससे को वो कौन है वो अब ज़िंदा है अभी भी वो?
आ- आमिर
अबू जोकर है अभी भी ज़िंदा?
आमिर हक भाई भी बिल्कुल और आमिर हक भाई भी आमिर हक आमिर हक भाई और अबूज़र भाई आमिर हक।
हाँ? वो आमिर आमिर हक भाई वही वाले, आज लोया नहीं भाग रहा पहिए पे, वो वाले भाई।
ब्लैक वाले जो माइक लेके आते हैं ना हाथ में।
<laughs> लोया नहीं भाग रहा पहिए पे। मुझे ज़रा जवाब दो ज़रा, जो बंदा 1 सेकंड ठहर जाओ ज़रा, अबू ज़र अ, अबू ज़र छोड़ दिया फिर से।
तो हम्म, हम्म, मैं मैं ये
अच्छा आप उसके स्टूडेंट हो, अच्छा चलो थोड़ा-सा चेज़ा देते हैं। इस वक़्त खैर 2 बज गए इसलिए मुझे थोड़ी नींद आ रही है लेकिन अच्छा वो अ, उससे पूछा देसी नियो नहीं पाक पाक पंजाबी ने पूछा कि देखें ये हज़रत मूसा के कपड़े लेके भागने वाले पत्थर लेके आप हज़रत मोहम्मद मूसा के कपड़े हज़रत मूसा भाग रहे हैं पीछे और पत्थर मेरे कपड़े लौटा दे। तो पाक पंजाबी ने पूछा इसको आप कैसे जवाब देंगे? तो उसने आगे से क्या कहा? हाँ, तो क्या है इसमें? क्या है इसमें? आज लोया नहीं भाग रहा पहियों पे। अब उसने इसका जवाब ये दिया। अब इसके आगे तो कुछ नहीं बचा। इसके आगे तो आमिर भाई
वेयर वेयर
ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। इसके आगे पता क्या बात कर सकता? हम हम क्या कर सकते हैं इसके आगे?
वेयर एक बात सुनिए इन्होंने ये चीज अबूजर भैया ने भाई ने चीज कहा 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 है अब मुझे प्रूफ दे देंगे तो मैं तो मैं
ओए अबू धर। अच्छा चलो अबू धर, हाँ बोलो अबू धर ने क्या बोला? चलो बोलो।
मैं मैं बताता हूँ मैं अबूजर भाई का डॉक्टर जाकिर नाइक साहब का और ये जितने उलेमा हैं जो इस तरह के जो जो पीस को सपोर्ट करते हैं सुन ना भाई हजरत हंसो ना मैं पहले बता दूँ अरे यार हजरत जी हजरत जी हंसो ना। देखिए जो उलेमा बात करते हैं हमारे को अमन से रहना चाहिए हमारे कोई दूसरे कत्ल ना करना चाहिए। खादिम रिजवी जैसे मौलवी मुझे बहुत गुस्सा आता है उसको शक्ल देख के कमीना कहीं खादिम रिजवी उसका तो मैं नाम गुस्से में बुरा हो जाता है तुल जाता हूँ।
आपके रसूल अल्लाह ये काम कर चुके हैं ना, आपके रसूल अल्लाह ये काम कर चुके हैं ना।
मैं
खादिम रिज़वी की क्या इसमें इसमें खादिम रिज़वी का क्या कसूर है?
मैं
रसूल अल्लाह एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग को म सपोर्ट कर चुके हैं।
नहीं किया अल्लाह के रसूल ने कभी सपोर्ट नहीं किया एक्स्ट्रा जुडिशियल।
अच्छा?
जब hadith पेश करो सुनन अबू दाऊद की सुनन अबू दाऊद फोर थ्री सिक्स हम समझ गए hadith पेश करने वाले हो गए ब्लाइंड मैन वाला। <laughs> पता हो hadith के बारे में वो पेश करोगे तो कि अल- कि- हाँ तो आप hadith खोलिए खोलेंगे मैं अभी समझा दूंगा वही उस hadith का पूरा शरह।
हुँ। हाँ, तो क्या है वो? हाँ। हाँ, वही है। नहीं, नहीं, मुझे अभी बता दो ना, मुझे बता दो आप।
चलिए चलिए चलिए, मैं बता देता हूँ। उस hadith में लिखा है कि एक सहाबी ने रात में उम्मे उनका नाम था अबू उबैदा इब्न मखतूम उन हदी- उन सहाबी का नाम है। वो वो नाबीना सहाबी थे। दिखाइए खोल जरा उसको बड़ा कर सकते हैं उसको फॉन्ट साइज जो भी है तो फॉन्ट साइज नहीं जो भी है।
हाँ, लेटर जो भी है। अब ब्लाइंड मैन, ये पहले बात इन सहाबी का नाम क्या बोलते था? हज़रत अ- अब अबू उबैदा नहीं, अब्दुल्ला इब्न मखतूम, नाम में ध्यान से नहीं आ रहा। ये ये पहले बात ये अल्लाह के नबी के जुडिशरी में शामिल थे। ये अल्लाह के नबी की जुडिशरी में शामिल थे और इनके पास एक स्लेव मदर थी, जो मतलब बीवी थी जिनको कत्ल नहीं कर दिया था। पहली चीज़ जुडिशरी में खुद शामिल थे और मुसलमानों के और ज्यूज़ के दौरान ट्रीटी हुई थी कि, कि हम आपके मज़हब को गाली नहीं देंगे और आप हमारे मज़हब को गाली नहीं दोगे और जो देगा एक दूसरे का पीस तोड़ेगा उसको सजा मौत दी जाएगी। तो ये उस जुडिशरी में शामिल थे, उन्होंने कत्ल किया है। तो इसमें कोई गलत चीज़ नहीं है, जुडिशरी में शामिल थे तो। और दूसरी चीज़ देखिए, जब जब अल्लाह के नबी ने बोला किसने कत्ल किया तो
ओ बस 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 नहीं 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 चुप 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 चुप।
अरे रुकिए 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 रुकिए, जब जब रसूल अल्लाह ने बोला कि
यानी अगर मैं जज हूं एक हम्म, या जुडिशरी में मैं शामिल हूं और मैंने फैसला ये ये तुम लोगों का आपने कहा मैं आपको क्या समझता हूँ, मैं आपको स्टूपिड समझता हूँ क्योंकि आपने ये इस तरह के कितना अच्छा मुझे मैं आप इम्प्रेस, मैंने अभी खोली भी नहीं थी। आपने कहा सुनन अबी दाऊद 4361 नंबर भी आपको याद था, मुझे नहीं था याद। तो यानी इतना आप लोग जाके बैठते हो लेकिन गलत साबित करने के लिए इतने दिमाग मगजमारी करते हो। जैसे उसने वो मगजमारी की थी आपके अबू जोकर ने कि नहीं नहीं रसूल अल्लाह एक रात में अपनी बीवियों के पास नहीं जाते। हेलो डॉक्टर तारिक मसूद साहब क्या वो जाते हैं? हाँ तो इसमें गलत बात किया डॉक्टर तारिक मसूद ने ये कह दिया। उससे पूछा डॉक्टर यासिर साहब से पूछा, उन्होंने भी कहा हाँ इसमें गलत बात किया है, आप उसको इस तरह ना, तो अपनी वीडियो में वीडियो प्ले करके कह रहा देखो वो भी मेरे से एग्री करते हो। नहीं तू कहता था नहीं करते ये। एनीवे तो इतने आप लोगों की अकल माउफ है, तो अब इसके ऊपर बात कर लेते हैं hadith के ऊपर। आप यानी अब मैं जज हूं अगर, एक सेकंड, अब मैं जज हूं अगर और मेरी हमारी ट्रीटी हुई हुई है, ओके, अब मेरे पर्सनल घर में किसी ने हरकत कर दी है और मैंने उसको जज बन के खुद ही उस वक्त ज्यूरी और एक्सिक्यूशनर बन के कत्ल कर दिया और रसूल अल्लाह के पास मैं डर भी रहा हूं कि यार, क्योंकि अंदर से मुझे पता मैंने चवल मारी है बादशाह के सामने, यार ये तो चलें जी मैं, उन्होंने कहा अच्छा जी ये बात है तो चलो कोई बात नहीं, तुम्हारा खून माफ है।
अब आप
कभी दुनिया में कोई जज एग्जीक्यूशन खुद करता? जज जूरी एग्जीक्यूशन का मतलब ही ये है कि तुम चाहे वकील हो या पुलिस वाले हो या इवन जज भी हो, आपको पता है इस बात का कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट किसे कहते हैं कि अगर तुम किसी, अगर जज किसी को जानता भी है, अगर वो पार्टी भी है, तो वो उसके, वो फैसला नहीं उसके ऊपर कर सकता। कितने हाउ इसको कहते हैं मैरिज ऑफ कन्वीनियंस कहते हैं। कितना कन्वीनियंट है तुम लोगों के लिए, कितना कन्वीनियंट है बहानेबाजी ढूंढना। और वो जज था, शर्म आती है कोई बात करते हैं।
अरे अरे हजरत जी, अबू उबै अब जो सहाबी इब्न मखतूम रज़ी अल्लाह अन्हु हैं, उन वो अल्लाह के सामने जब आए ना तो थरथरा रहे थे, पता है आपको hadith में थरथरा रहे हैं, वो शिवरिंग।
हाँ हाँ थरथरा रहे थे। हाँ
अब तब अब बदतमीजी से बात कर रहे हैं, देखिए मैंने आपको कुछ बुरा नहीं कहा, सहाबी को बुरा कहा।
हाँ बोला ना, वो फटी हुई थी उसकी, आपके सहाबी की फटी हुई थी, उसने कत्ल किया, उसने एक औरत का कत्ल किया उसने।
तो तो, तो रसूल अल्लाह तो यही तो साबित हो कि मतलब कि कानून हाथ में लेना जायज नहीं है, तभी तो सहाबी डर रहे थे। दूसरी चीज वो जुडिशरी को उस बिल्कुल मतलब चलिए आपने बोला कि जज क्या वो तो कत्ल नहीं कर सकता, फॉर एग्जांपल।
तो कत्ल क्यों किया उसने? वो कत्ल क्यों किया?
अच्छा आप आपके सामने कुछ शख्स आपके घर पे आ गया, आपको आपको मारने लगा जान से, एग्जांपल दे रहा हूँ।
जज कोई कत्ल कर सकता है? ये घर वाला नहीं है काम। ओ भाई, ओ भाई ठहर जा, ठहर जा, ये तुम्हारी अबू जोकर ने ट्रेनिंग की है। वो तो ये कत्ल नहीं आया, ये कोई घर में कोई आके छुरा नहीं मारने लगा, उसने गाली दी है तुम्हारी अपनी नौकरानी ने। ये ऐसे जैसे मियाँ बीवी की लड़ाई हो गई आपस में, और इस अन्य ने उसको छुरे मारे। ये है तुम्हारी, ये है तुम्हारी अखलाकियात। ठहर जाओ अभी मैं तुम्हें, मैं ठहर ना ना अब मैं पूरी पढ़ के सुनाऊंगा, अब चुप कर जाना, किड़किड़ ना करना।
ये ये भाई।
तो एक अन्ना आदमी था, उसकी, उसकी वो एक लौंडी थी जिसने बच्चे भी पैदा किए थे उसके लिए, वो रसूल अल्लाह को गालियां देती थी। तो इसने उसको रसूल अल्लाह, इसने उस लौंडी को कहा ना गाली ना दो, इसने उसे रोका, रोका, फिर रोका, वो नहीं बाज आई, नहीं बाज आई। तो एक दिन उसने फिर रसूल अल्लाह को बुरा भला कहा, तो उसने छुरी उठाई और उसके, उसके पेट में घुसा दी और उसको कत्ल कर दिया। A child who came bet-, came between her legs was smeared with the blood that was there. उस बच्चे, बच्चा निकला उसकी टांगों में से और वो भी उसके ऊपर खून ही खून था। जब सुबह हुई तो वो रसूल अल्लाह के पास गया और उसने बता दिया रसूल अल्लाह को, और उसने कहा, he assembled the people and said, I adjure by Allah the man who has done this action, I adjure him by my, by my right to him that he should stand up. यानी जिसने ये काम किया खड़ा हो जाए, तो वो बंदा खड़ा हो गया। Jumping over the necks of the people and trembling, और वो बंदा थरथराता हुआ खड़ा हो गया जिसने कत्ल किया। He sat before the prophet and said, अब जरा उसने रसूल अल्लाह को कहा कि ये आपको गालियां देती थी इसलिए मैंने आपको, मैंने उसको खुद ही अपने तई उसको कत्ल कर दिया। अब रसूल अल्लाह अगर कोई इंसाफ वाले इंसान होते तो रसूल अल्लाह कहते नहीं तुमने कत्ल किया है, अदालत में नहीं गई, एक न्यूट्रल बंदा नहीं है, गवाही नहीं है, तो मैं तुम्हें सजाए मौत दूंगा। लेकिन रसूल अल्लाह वो खान साहब वाली हरकत हो गई, चापलूसी। रसूल अल्लाह ने कहा है मुझे गाली देती थी इसलिए तुमने उसे कत्ल किया, उड़ा दो, कोई बात नहीं तुम्हें। और रसूल अल्लाह ने फिर हुक्म दिया कि कोई बंदा इसको, इसको कत्ल ना करे, इस बंदे को, उस औरत को कत्ल करने के सिरे में। तो कॉमन सेंस का आर्ग्यूमेंट है कि हम ये क्यों ना सोच लें कि वो बंदा जो अन्ना सी वो चलाक था, उसकी लड़ाई किसी और बात पे हुई होगी, उसने गुस्से में आकर उसको मार दिया, जंगली लोग थे ये सारे, तो उसने उसको मार दिया। अब उसने कहा यार अब मैं फंस गया, अब मैं क्या करूं? एक तरीका है जिससे मैं मेरे सजाए मौत से बच सकता हूं, क्योंकि रसूल अल्लाह बड़े नार्सिसिस्ट किस्म के आदमी हैं, तो मैं ये बात कर दूं या अल्लाह ये मुझे कहती थी कि रसूल अल्लाह झूठे नबी हैं, इसलिए मेरे से रहा नहीं गया रसूल अल्लाह, मैं आपसे इतनी मोहब्बत करता हूं कि मैंने कहा कि तेरी ऐसी की तैसी, तो इसलिए मैंने मार दिया रसूल अल्लाह, मैं क्या करूं? रसूल अल्लाह नार्सिसिस्ट है, रसूल अल्लाह ने कहा हाँ ये कहा तो छोड़ दो, हालांकि मोस्ट प्रोबेबली ये हुआ होगा, लेकिन अगर ये नहीं भी हुआ, अगर उसने वाकई गालियां दी और फिर रसूल अल्लाह ने कत्ल, उस, उस बंदे ने उसे कत्ल कर दिया, तो रसूल अल्लाह अगर इंसाफ पसंद इंसान होते ना, वो कहते ना तो जज एंड जूरी एक्सिक्यूशनर नहीं बन सकता, लाओ इन्हों फाए। तो ये जाके ना इसके ऊपर रिसर्च थोड़ी बेहतर करके आना अगली दफा।
मैं मैं ट्रीटी मैंने सुन तो आप सुनते नहीं ना बात, दिक्कत ये दोनों में ट्रीटी था उस कि हम ना आपके मजहब को बुरा बुरा कहेंगे ना आप हमारे मजहब को बुरा कहेंगे, और जो कहेगा उसको जान से मारा जाएगा। ये ट्रीटी था, मतलब अमन ट्रीटी समझना क्या होता है ना, आप दोनों मतलब एक ऐसी चीज के समझौता सिंपली।
मैंने आपको बताया कि समझौता है भी तो वो अदालत के सामने पेश होता है, वो किसी के सामने पेश होता है, अब खुद फैसला नहीं करते होते।
तो उस तो सहाबी खुद अदालत सहाबी भी खुद अदालत के उसमें शामिल थे, अदालती वो जो था निजाम में शामिल थे।
समझ आई है इस बात की कि नहीं? ओए ओए अभी तुझे मैंने बताया यार, आप क्या बंदा, ओके I think I think मैं क्या कर सकता हूँ। ओए जज अपने, अगर मैं जज हूं, मेरे घर में मेरे बीवी से लड़ाई हो गई है और और अगर ये फर्ज करो ये कानून बना हुआ है कि अगर बीवी बदतमीजी करे तो उसे कत्ल कर दो, तो फिर भी मैं उसे कत्ल नहीं कर सकता। वो अदा, वो स्टेट देगी फैसला। इस तरह तो अभी भी तुम कह दो, वही तो वो कहता है, वो क्या नाम है कि जिसने रसूल अल्लाह की शान में गुस्ताखी की कत्ल कर दो, तो फिर तुमको क्यों कहते हो नहीं नहीं ठहरो जरा, रुको जरा, तुम फैसला नहीं कर सकते, उसको अदालत में पेश करेंगे, काजी देगा फैसला। वो भी फिर कह सकता है कि हाँ भाई ये वाला रिवायत। पागलों वाली बातें ना करो, जाके कोई अपना आर्गुमेंट्स पॉलिश करके आओ। I have to go now, thank you. मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे Paypal या पेट्रियन पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।